तो नमस्कार दोस्तों, मैं Kaushalendra Singh अपने यूट्यूब चैनल पर समस्त सम्मानित शिक्षक शिक्षिकाओं का स्वागत व हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग मानव सम्पदा पोर्टल हेतु Documents Upload करने के लिए जो उसका साइज़ है कि हंड्रेड के बी से कम का जो है फ़ोटो या जो आपका Documents लगेगा उसको हम कैसे Resize करें, तो आज हम उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले आप अपने mobile के प्ले स्टोर में जाएंगे, जैसा ये दिख रहा है, इसको हम क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करते ही यहाँ पर सर्च बार आएगा प्ले स्टोर का, तो यहाँ पर हम photo P H O T O photo R E S I Z E R photo resizer H D इसको जो है हम टाइप कर देंगे और इसको सर्च कर देंगे। तो देखिए मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, लेकिन आप में इस प्रकार का आइकॉन आएगा। अब आपके mobile में इस प्रकार का आइकन आएगा। अब हम इसको क्लिक करेंगे। Photo resizer को क्लिक करते ही इस प्रकार के दो ऑप्शन दिखाई पड़ेंगे आपके सामने, एक गैलरी का और एक सेटिंग का। तो यहाँ पर आपको उस Photo को सिलेक्ट करना है गैलरी में जाकर जिसको कि हमें Resize करना है। तो यहाँ पर देखिए हम गैलरी को क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से बहुत से पिक्चर्स हमें दिखाई पड़ेंगे, लेकिन हम उस Documents को जो है क्लिक करेंगे जिसे हमें Resize करना है। अब मान लिया हम इस Photo को सिलेक्ट करना चाह रहे हैं तो हम इसे क्लिक कर देंगे और क्लिक करते ही आप Photo के नीचे आप देख रहे हैं इस प्रकार का आपको सिंबल दिखाई पड़ेगा। इसको हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही इस प्रकार के हमारे पास बहुत से ऑप्शन आ जाएंगे, क्योंकि हमें हंड्रेड जो के बी है उससे कम का ही Photo Resize करना है। तो यहाँ पर जो हमारा कस्टम है, जैसा आप यहाँ देख रहे हैं ये कस्टम, इसको क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करते ही हमारे पास देखिए ये automatic four sixty into six one three आ रहा है। हम इसको ओके कर देंगे। ओके करते ही अब आपका Photo ऑटोमेटिकली Resize हो चुका है। और यहाँ पर आपको गैलरी में देखने के लिए यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन एक दिया हुआ है, ये इसको हम क्लिक कर देंगे। अब आपका जो इमेज है वो Resize हो चुका है। अब हम जो हमारा Photo Resize हुआ है, अब हम उसको चेक करना चाहते हैं कि वो हंड्रेड के बी से कम का है या नहीं है। तो उसके लिए जैसा आप देख रहे हैं हम गैलरी में पुनः आएंगे। ये गैलरी हमारा, गैलरी में आकर हम इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर आपके सामने ये Photo Resizer H D का एक यहाँ पर जो है आपको दिखाई पड़ेगा, ये फोल्डर है। इस फोल्डर को आप क्लिक करेंगे।
Photo को जब आपने क्लिक किया तो देखिए इस प्रकार से आपको दिखाई पड़ेगा और यहाँ पर बिल्कुल ठीक राइट हैंड पर इस प्रकार से आपको तीन डॉट दिखाई पड़ेंगी। तो तीन डॉट को आपको क्या करना है, प्रेस करना है। प्रेस करते ही आप यहाँ पर देखिए डिटेल दिखाई पड़ रहा है। तो डिटेल दिखाई पड़ रहा है तो यहाँ पर आप डिटेल में चेक करेंगे तो जो Photo है आपका जिसको Resize किया है उसका size 8014 Kb का हो चुका है। अतः अब आप अपनी Photo को या Documents को मानव सम्पदा पोर्टल पर अपडेट या अपलोड कर सकते हैं।
Only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever.